कई पोशक ततों से भरफू चुकंदर हमारी सेहत और तुचा के लिए काभी फैदेमंद होता है लेकिन कुछ ऐसी बिमारिया है जिसमें इसका सेवन करना हानिकारक साबित हो सकता है तो चलिए जानते हैं किन बिमारियों के लोगों को चुकंदर से दूरी बनानी चाहिए चुकंदर हमारे सेहत के लिए काभी फैदेमंद माना जाता है कई सारे पोशक ततों से भरफू चुकंदर हमारे स्वास्ति नहीं बलकि तुचा और बालों के लिए भी कापी लाबदायक होता है इतना ही नहीं चुकंदर के अलावा इसके छिलके भी तुचा और बालों से जुड़ी कई समस्याओं के लिए लाबदायक होते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि कई पोसक तत्वों से भर्पू चुकंदर हमारे लिए हानिगारक भी साबित हो सकता है दरसल इसे खाने से जितने फायदे होते हैं उतने ही इसके साइड एफेक्ट भी होते है कुछ बीमारियों से पीडित लोगों को भूल कर भी चुकंदर का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि ऐसा करना उनके लिए भारी पढ़ सकता है तो चलिया जानते हैं इन लोगों के लिए नुकसान्दे चुकंदर का सेवन होता है अगर आप लोग ब्लोड प्रिसर के मरीज है तो चुकंदर खाना आपके लिए हानिकारक हो सकता है दरसल चुकंदर में नाइट्रेट की अधिक मात्रा पाई जाती है जिससे पाजन तंत नाइट्रिक अक्साइड में बदल देता है Nitric Oxide सरीर में खोन को पतला गरता है जिससे Blood Pressure कम होता है और ऐसे में अगर आप पहले से ही Low Blood Pressure के मरीज हैं तो चुकंदर का सेवन ना करें Euralithesis यानि Kidney Stone में भी चुकंदर का सेवन करना हानिकारक माना गया है Kidney Stone से पीड़त लोगों को चुकंदर से दूरी बनानी चाहिए क्योंकि इसमें भारी मात्रा में मौजूद आक्सलेट Kidney Stone की समस्या और भी ज्यादा और गंभीर बना सकता है अगर आप Diabetes के मरीज हैं तो भी आपको चुकंदर से दूर रहना चाहिए चुकंदर खाने से Diabetes के मरीजों में नर्व डेमेज का खत्रा बना रहता है साथ ही चुकंदर का जूस पीने से सरीर में फाइबर कम होता है और गलाइसेमिक लोड काफी बढ़ जाता है ऐसे में बहतर होगा कि Diabetes के मरीज चुकंदर से परहज अवस्य करे कई बाद चुकंदर का सेवन करने से कुछ लोगों को तचा पर चकतते पित पत्री खुजली ठेंड लगना और बुखार जैसे समस्य होने लगती है अगर साथ ही चुकंदर का जूस पीने से भी कई लोगों को कुछ दिखते होने लगती है ऐसे में अगर आपको चुकंदर से कुछ ऐसी अलर्जी महसूस होती है तो इसका 7 भोल करके भी नहीं करना चाहिए ज्यादा मत्रा में चुकंदर 7 करने से कई बाल लिवर डेमेज होने की समस्या भी होती है दरसल चुकंदर में आयरन, कॉपर और कई ऐसे चीजे भारी मात्रा में पाई जाती है जो इसके आधिक 7 से लिवर में जमा हो जाते हैं जिससे आपको समस्या हो सकती है यह जानकाती सुझाव सिर्फ सामाने सुचना के उद्ध्यस के लिए है और इसे पेशेवर चिकिता सलाह के रूमें नहीं लिया जा सकता है कोई भी सवाल अगर आपके मन में है तो आप डेक्टर से सलाह अवस्य ले लें धन्यवाद